कंच rocky का पावरफुल टेख्निक में आपको बता रहा कभी ऐसा होता है याक भी आपको डाटा सबक्री जॉम्दी जॉच ऑ जाति है कभी मौसम की वज़े से हमारा भावना आ जाती है, हमारे अंदर ऐसे एमोशन निगेटिव आ जाते हैं, जो हम कंट्रोल नहीं कुक्रपाते हैं, तो उन इमोशन को कैसे कंट्रोल करना है, इस वीडियो में आपको मिलेगा, तो यह वीडियो में जुरूर अंधर तक देखिए तो क्या है, इसमें तीन शब्द है, जो आपको दोरान है, जब जो इमोशन अतारकीक, जिसका कोई तरक नहीं है, वो इमोशन जब आ जाते है, तब, तो क्या शब्द है, तीन शब्द, सी, यस, यन, बड़े शब्द में बताता हूं, चुब बैटो, शांत रहो, नियंतरन में हो, तो एक क्या शब्द है, तो जो इमोशन आते है, तो सबकॉंशेस माइंड से आते है, अंतरमन से आते है, जिसके ताकत 90% से ज़्यादा है, और हमें कोंट्रोल नहीं होता है, परन्तु आपका कॉंशेस माइंड, यानि बायमन मालिक है, उसने अगर कमांड दिया सब कॉंशेस माइंड को, तो चूपएट, शांत रहो, नियंतरन में हो, तो वो इमोशन आपके अंदर से आएंगे नहीं, यह मैंने खुद अनुभव किया है, और आपको बता रहा हूं, जब आपको इमोशन आ जाता है, तो कमांड यानि आप खुद कमांड लेना है, अधिका से बोलना है, कैसे बोलना है, आधिकार से बोलना है, चूपएटो, शांत रहो, नियंतरन में हो, जब आप बोलोगे, तो अंदर की अतारकिक भावना खतम हो जाएगी, तो आपको बोलना होगा विश्वास के साथ, एक बार नहीं, दो बार नहीं, जब तक ओ इमोशन नहीं चांसे थी, तब मैंने यह फर्मूले का यूज किया, और उस वक्त जो मेरे जो पॉजिटिव एमोशन थे, और मैं शांदी से सो पाया, इसको मैं निगेटिव एमोशन भी यूज किया है, और उसको मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले है, मैं जो मेरे वरक्शॉप में लोग आते हैं, उनको मैं सिकाता हूँ, और उनके भी बहुत सारे पॉजिटिव रिजल्ट हमें मिले है, लेकिन आपको यूज करना पड़ेगा, एक बार नहीं, बार बार जब यूज करोगे, तो आपको समझ में आएगा कि चुप बेटो, शांत रहो, नियंत रन हो, ये लेकिन शब्दा जब उचारन करोगे, आपके हैबिट में डालोगे, तो आपके अंदर जो निगेटिव एमोशन आता है, जो पॉजिटिव एमोशन से भी आपकी नीद खराब हो जाती है, दोनों में आपको लाब होगा, तो याद रखिए, इसको यूज किजिए, और अभी देख हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और बेल आइकॉन याद से दबाएए, तो यह नए वीडियो बनाएंगे, तो सबसे पहले नूटिवेक्शन आपके पास आएगा,